लो दोस्तों, कैसे हैं आप? जैसे कि आप जानते हैं, Mumbai coastal road project का काम बहुत ज़ोरों शोरों से चल रहा है और ये पार्टली ओपन भी हो चुका है। हाँ, यह मरीन लाइन से लेकर बांद्रा वर्ली सी लिंक तक का जो प्रोजेक्ट है यह ओपन हो चुका है, आम पब्लिक के लिए चालू है। इसमें टनल वगैरह सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि बहुत ही खूबसूरत बनाई गई है। और जैसे कि आप जानते हैं, इसके पहले वीडियो में मैं बता चुका हूँ कि इसकी कुल जो लंबाई है वह 29.2 किलोमीटर की है और इसका जो साउथ एंड है वह मरीन लाइन से और नॉर्थ एंड यानी कि कांदीवली तक यह जाएगा। यह अपने दो से ढाई घंटे का जो सफ़र है वह 40 मिनट में पूरा कर देगा। दोस्तों, अभी जो है फर्स्ट फेज़ का रोड ओपन हुआ है, उस रोड का नाम यहाँ के मुख्यमंत्री श्री एकनाथ शिंदे जी ने संभाजी महाराज रोड रखा है। हाँ दोस्तों, और इसमें जो टनल है वो आप सभी लोग जानते हैं, जैसे मलबार हिल गिरगांव चौप गिरगांव चौपाटी के नीचे से होकर टनल गुजरती है। यह टनल बेहद ही खूबसूरत बनाई गई है, हाँ, जो कि एक देखने लायक है। दूसरा कि बांद्रा वर्ली सी लिंक से होकर जो भी है हाजी अली इधर तक सब B R T S route बनाए गए हैं। B R T S route एक अलग ही यानी कि बस रूट होता है जिसमें किसी का भी डिस्टर्बेंस नहीं होता है और अपना अलग सब कुछ चलता रहता है। इसमें गार्डन्स, सिटीजनशिप पार्क और बहुत सारी एमिनिटीज़ दी गई हैं। और वर्ली से मरीन ड्राइव का सफ़र सिर्फ आप आठ मिनट में तय कर सकते हैं, जिसमें कभी-कभी तो ट्रैफिक लग जाने पर घंटों घंटों बीत जाते थे, आप वहाँ पर नहीं पहुँच पाते थे। तो दोस्तों, अभी सेकेंड फेज़ जो है उसका जो काम है वह स्टार्ट है। हाँ, यह कांदीवली तक अभी लिया गया है, पर ऐसा बताया जाता है कि हो सकता है कि यह दहीसर तक एक्सटेंड हो जाए। हाँ, और अभी जो यानी कि ये सेकेंड फेज़ है उसका काम कितने दिनों में पूरा हो पाएगा इसका कोई अभी निश्चित समय नहीं बताया जा रहा है, यानी कि अनाउंस गवर्नमेंट ने नहीं किया है। हाँ, वो जैसे ही किया जाएगा तुरंत आपको इसकी जानकारी दे दी जाएगी। दोस्तों, जैसे कि सभी लोग जानते हैं कि मुंबई बहुत ही ट्रैफिक वाला सिटी है। हाँ, वर्ल्ड के ट्रैफिक वाले सिटियों में मुंबई का टॉप टेन में नाम आता है। तो दोस्तों, ये सब ट्रैफिक हटाने के लिए ही ऐसे रोड का प्रोजेक्ट का जो भी है वह निर्माण किया जाता है। हाँ, इसमें थोड़ा बहुत टोल टैक्स लगता है, वो टोल टैक्स नहीं होना चाहिए। हाँ, क्योंकि बनता तो है यानी कि पब्लिक के पैसे से ही ना। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये टनल है, हाँ, अंडरग्राउंड टनल। यह टू वे में बनाई गई, यानी कि एक टनल में वन वे ही चलेगा, जिससे कि एक्सीडेंट वगैरह होने की कोई भी संभावना नहीं है। आने की टनल अलग रहेगी और जाने की टनल अलग रहेगी। दोस्तों, इस पर जो अभी तक खर्चा हुआ है वह लगभग बारह हज़ार करोड़ के ऊपर हो चुका है। तो दोस्तों, आपको बॉम्बे कोस्टल रोड पर अगर सफ़र करने का अनुभव प्राप्त करना हो तो आप बॉम्बे की सफ़र कर सकते हैं दोस्तों। और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों, जिससे कि हम आगे मिलते रहें आपको। Thank you friends.